नवश्कार मेरे प्यारे सातियों आप सबकर स्वागत हैं आपकी प्यारे चनल वर्ड़ फेस के इंदर मैं हिश्तिवारी आज दिक्याओं के लिए बहुत ही विशाद नाव यहां पे 12 मार्च का करेंट फेस लिकिए शुरू करने से पहले आपके लिए बहुत ही प्यारा अभी कभी ऐसा देखा भी गया है कि गुच्छे का जो आकरी चाबी है वह अकसर ताले को खोल देती है तो क्या पता मेरे सातियों आपका जो आखरी एटेंप्ट हो वही आपके जिन्दीकी के अंदर जो ताला लगा हुआ है उसे खोल के चले और मैंने कर आपसे कोशन पू अकाडमी तो डाणर कीजिए आने अकाडमी लणिंग एप फ्रॉम ये प्लेस्टोर आई यूस और वहां पर आपको मिनने वाला है देखे डेली लाइफ क्लासिस यहां पर लाइफ टेस्ट एक्विजिस लेकिन यदि आप पाना चाहते हैं इसका स्ट्रक्चर कोर्स जहां आपको unlimited SS मिनने वाले हर educators के तो अभी लीजिए आप एससे examination का सब्सक्रिशन लेकिन ये फीज पे ना किजे यूज कोड एश्टी सेंटर एंड से मने चली आपको बता दू कि आप सारे के सारे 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 की जो नोट्स हैं वो टेलिग्राम से प्राप कर सकते हैं बाई किए और का ऐका हो franksus या फिर अब किसार किसारह ने और किस मिने अचरम से जान्दे की याथरा किए के खर लिए्ङों से रिपीट के जा रहे मेरे साथ हम जब बात करेंगे तो अब जानदे के 12 मार्च 1930 को 89 वर्ष पहले यहां पर से म्यात्रा हुए थी जो नमक सत्रगरे के खिलापती गांदी जी की और उन्होंने 12 मार्च 1930 से 6 अपरेल 1930 तक यहां पर डांडी तक यात्रा की थी और इसी के दिन आजी के दिन यहां पर आजादी में प्राइज है अप्टो 1.75 लाक रुपीज अगर बात की जाए तो आजादी के अमरित महसब के उपलक्ष में यहां पर 259 मेंबर्स की जो हाई लिवल कमिटी है उसको भी बनाये गया है और इसके बारे में आपको मैं पहले भी प्रिविस यह जो हमारे पार्ट से वितिस मंगेश्वर, नोबल पुरस का विजेता अमरित सेन, सीनियर बिज़िपी लेडर के अलके अडवानी, इसके साथ साथ में वहाँ साथ लेडर्स भी हैं जिसमें कॉंग्रेस प्रेजिदेंट सोनिया गांदी है, सीपियम लेडर सीतराम येचुरी है, एन्सीपी लेडर शरत का तो ये चलाया जा रहा है, 75 हफसवतों के लिए, और नेक्स्ट, यांकि 15 अगर्स 2022 तक की जो योजनाइच शुरू की गई है, आस से शुरू की जाएगी 12 मार्श 2021 से, चली, नेक्स्ट कुशन आपके स्क्रीन पर ये है, कि 12 मार्श से 27 वा हुनरहाट किस राज्य में आयो तो as you can see, Twitter account of the PIV, जिसमें ये साफसा मेंशन है कि 27th हुनरहाट being organized at Bhopal, जो मद्धिपदेश की capital भी है, देखिए ये जो हुनरहाट चल रहा है, इस पर छोटा सा आर्टिकल मिला था मुझे आटलूक पर, और इसमें इस साफसा मेंशन था, ये साफसा मेंशन किया गया है, क ये जो हुनरहाट चलाया जा रहा है, ये चलाया जा रहा है, अगर बात की जाएगी तो ये चल रहा है एक theme पर, और यहाँ पर जो theme है मेरे सात्यू, वो है आपर vocal for local, आपने सुना होगा कि जब दिल्ली में है ये हुनरहाट हुआ था, तो मोदी जी ने आप पर देखिए, एक theme launch कीती जिसे बोलते हैं यहां पे कौन सा vocal for local और यहां पे हम जो बात करने हैं यह होगा हां पे 12 मासरे की 28 मास तक इसके लावा भारत में बहुत सारे शेत्रह से हैं जहां पे यह हुनारहाट का जो कारिक्रम है यह जित किया जाने वाला है चलिए अगर मैं बात करूं मध् विदानसवा सीट है 230-231 यहां पे हरकासा करेक्शन है मैं दिसाती हूँ यहां पे answer है 230 यहां पे इसे founded किया कि तो अभी नया राज्य कौन सा है तो यहां पे अभी यहां पे वन नेशन वन राशन कार्ट में शामिल किया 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 है उत्राखंड को यहां पे 17 स्टेट बन गया है जो इस योजना के तैस शामिल किया गया है आप यहां पे देख पाएंगे कि किस प्रकास यहां पे छोटा सा आर्टिकल है यहां पे उत्राखंड के अंदर हम जो बात करते हैं तो 2019 में यूनिन मिनिस्ट्री रामविलास पासवान ने इसे पालेट बेसिस पे योजना बनाईती जिसमें चार राजिशा मिलते आपको बता दू कि इस योजना को चलाया जाना पे नैशनल फूर्ट सेक्रिटी की तहत और बहुत सारे स्कीम्स को मर्च किया गया है इसमें सबसे जादा सबसे जादा यहां पर हम जब बात करते हैं तो बेनिफिशरी है उत्तर प्रिदेश फॉलिट बाइदी यहां पे कनाटिका और फॉलिट बाइदी गुजरात ओके चली अगर बात की जाए है पर उत्राखं से भारत की तीन तवसी यात्रा पर आने वाले अमेरिकी रक्षा सचीव का नाम क्या है यहां पर कोशन को ध्यान से सुनेगा मैं रक्षा सचीव की बात करहां I'm not talking about the defense minister मैं बात करहां defense secretary की चलो तो यहां पर कोशन पूछ है कि यहां पर 19 मार्च को कौन से रक्षा सचीव आ इंडिया Pacific की जो बात ही चलने वाली है उसके agenda क्यों पर यह बात होने वाली है और यह मिटिंग होने वाली है राजनात सींग जी से जो defense minister है इंडिया के अगर बात की जाए यह किस देश से हैं तो answer USA से USA की जो मैं बात करता हूं that is United States of America जहांके President है Joe Biden और यहां पर Capital है Washington D.C. 11 March 2021 को किस देश के प्रधामंत्री बकायोको का निदर हुआ है इंपोर्टन कोशन आपके examination के point of view से तो यहां पे जो बकायोके जी की मित्ति हुई है वो किस देश से है तो answer है ivory cost से अगर मैं बात करूँ आइवरी cost की देखिए तो एफरिका के अंदर जो गिनी की खाड़ी ह गल्फ ऑफ गिनी है तो गल्फ ऑफ गिनी की ऊपर में यहां पे छोटा सा देश है ivory cost और यहां पे छोटा सा अर्टिकल आप देख पाएंगे हैं कि किस प्रकासी बताइगे है कि यहां पे जो बकायोके जी है उनकी देहां तो है जर्मानी में due to cancer तो ivory cost प्राइम नेस्टर बकायोको डाइग इन जर्मानी फ्रम कैंसर और यहां जो बात करते हैं कि यहां पे आप एफरीका की ऐर अगर मैं एफरीका की बात करूं तो यह जो आप इलाका देख पा रहे है यह गिनी की खाड़ी गल्फ ऑफ गिनी और गल्फ ऑफ गिनी वही पर टच करती इंटेसेट करती है अगर आपसे पूछें कि यहां पर GMT और Zero डिगरी एक्वेटर हमारा वो कहां पर मर्च करती है कहां पर इंटेसेट करती सर्छा डिखी तो यहां पर दिख पाएंगे कि यहां पर बुरकीना मेरा बीटा पर इंतर Мाली ऑक चोंटा सा सेट कंट्री में मिनद्र के ऊंडर से निकिक्षाों नेन ग्यारवी होकी इंडिया सब जूनियर राष्टी महिला चेंपिन्शिप का उध्गाटन किस राजिन किया है तो आप इस कोशन का आंसर तो हेमन यहाँ पर बुख्यमंत्री की नाम सी दे सकते हैं मुझे तो बहुत ही सिंपल आंसर है आंसर है जारकंड येस मेरे साथ ही आंसर है जारकंड रिखिए तो इंडिया एक्सपरस के चोटा साहर पर एक आर्टिकल है कि जारकंड के अंदर यहाँ पर शित परता है सिम्डेगा जो यहाँ पर डिस्टिक भी है तो सिम्डेगा के अंदर यह यहाँ पर देखेज हांकी एंट को होस्ट किया जा रहे हैं तो पहली बार 14今天 में बैक टूबएक डै दो यहां पर हौकी एवेट्स हैं जो होस्ट किया जाएंगे तो पहला है हॉकी इंडिया सब जूनियर वुमेन्स नैशनल चमपेणशिप जो वी शुरूब है आपके 10 मार्च को और यहाँ पर मेरे साथी दूसरा होने वाला है जूनियर नैशनल वूमेस चंपेंशिप जिससे स्टार्ट किया जाएगा अपरल टीम को बैक टू बैक पोजिशन के अंदर चली तो यहाँ पर जाकन से रिलेटर एक छोटी सी न्यूज और है जो मुझे कल की आर्टिकल में बहुत अच्छी लगी कि किस प्रकास से यहाँ पर कोविट के अंदर एक रहती है जो बहुत जादा मदद के लिए सामने आया है सोनु सूद जी तो सोनु सूद जी गिफ्ट राइ अपकमेंग इवेंट्स तो उन्होंने यहाँ पर डिमांड कर दी थी कि मुझे यहाँ पर रैफिल चाहिए और सोनु सूदने से पूरा भी कर दिया आपको बता दो कि सोनु सूद जिस प्रकास से उबरे हैं तो यहाँ पर बहुत सारे लोगों के लिए बहुत सारे बाते भ कोश्चन को दम से सुनिएगा कि 15 महीने बाद 26 मार्च 2021 हो प्रधान मंत्री नरेर मोदी किस देश की यात्रा करने वाले हैं और इसके बारे में मैं को पहले भी थोड़ा से हिंड दे चुका हूँ इसका अंसर आपे बांगलादेश देखे अगर बात की जग 26 मार्च की तो 26 को यहाँ पर बांगले देश की आजदी के यहाँ पर 50 साल पूरी होने वाले हैं 26 मार्च dio हैं मोडीजी के द्वारा इंडिया और बान दीश के विष में एक सी को प्रधाम मंत्री मोडीजी ने अभी बानदीश के ताथ अपमें संबंधों और ज्यादा कि आगे बढ़ा है अभी recently 2-3 दिन पहले यहाँ पे प्रधाम मंत्री मोधी जी के द्वारा इंडिया और बानलदेश की बिश में एक सेतु को स्थापित क्या गिया है जिसे बोलते हैं मेत्री सेतु और मैं मेत्री सेतु की बात करूँ तो it's a bridge जिसके लंबाई है 1.9 km और ये बना है सबूर्द जो पड़ता है त्रिपुरा में और रामगर जो पड़ता है बानलदेश में और किस नदी की उपर है तो आंसर है फीनी नदी की उपर और साथी साथ में यहाँ पे नेशनल 208 यह सभी के सभी एक्जामनेशन के पॉइंट वी से चीज़ें आपको पता होनी चाहिए अगर मैं बात करो त्रिपुरा की जहां पर यह नेशनल हाइवे बना है तो त्रिपुरा इस नहीं स्टेट विचे सरॉंड़ेट भाइद थी साइट बानलदेश अगर हम बात करें जो मैंने अपसी पूछा ता इसका आंसर भी आपने मुझे बहुँ जादा कमेंट सेक्षिन में दिया है तो कोशन यह था कि बॉलिवूट के किस प्रसिद अभिनेता को इंटरनेशनल फेडरेशन और फिल्म आर्चिव का जो अवार्ड है वो दिया गया है तो आंसर है अम इस अवार्ड को अमिता बच्चन जी को देंगे आपको बता दू कि अमिता बच्चन जी यहां पर ब्रैंड अमेसेडर है थे फिल्म हेरेटेज फांडेशन के 2015 में भी अगर बात की जहां पर इंटरनेशनल फेडरेशन और फिल्म आर्किव की तो इससे स्टैब्लिश किया गया है 17 जुन 1938 को पैरिस में और यह हर सार यहां पर अवर्ड को देता है बहुत सारे अभिन्यताओं को चलिक कोशन यहां पर नेक्स्ट है कि 11 मार्च को कश्मीरी पंडित द्वारा मनाया जाने वाला प्रसित तोहार कौनसा है विच इस फेमस फेस्टिबल पुरे भारत में शिवरातरी का आयोजन किया जा रहा है उसी प्रकास सी कश्मीरी पंडितों के द्वारा जो मुक्यों वब से तियोहार है वह कौनसा पर है आपको बता दूँ कि यहां पर शिवरातरी के तो आप एक जोटा सा ट्वीट देखआ रहे हैं जो बिगेन हो चुका है यहां पर कश्मीर के अंदर तो इस सम्थिंग सीमिलर टो शिवरात्री उके लिगें अगर मैं बात करूँ कश्मीर पंडित की तो यहां पर बहुत साथ बिवादित एरिया भी रहा था कश्मीर पंडित को लेके अभी क्योंकि केस प्रकास से यहां पर बहुत सारी डिस्प्यूट्स भी हो थे आपको मैं बता दो मेरे साथ क्यों जो कश्मीरी पंडित है वो सारासुद ब्रहमिन की कम्यूटी है जो एकमात्रेसिक इंडियन कम्यूटी है हिंदू कम्यूटी है जो रह गई है कश्मीर के अंदर और बहुत सारे लोग थे जिना पर हटाया भी गया तबी चली नेस्ट कोशन है कि न्यूकलियर प्रोपोजिशन संवरीन उत्पादन में किस प्रोजेट को संबंदित किया गया है बहुत ही सिंपल कोशन है दा आंसर इस प्रोजेट 75 अभी डियाड्यू क कि द्वारे एक नए टकनीक खोजी गई है जिसमें संब्रीन के अंदर आप लंबे समय तक जो फ्रेश एर से मेंटिन कर सकते हैं और इसके लिए जो टेकनीक खोजी गई है उसका नाम है मेरे साथ यो उसका नाम है आप एर इंडिपेंडेंट प्रोपोजिशन और यह एक प इससे पहले हम बात करते हैं तो यहां पर पहली जो इस ट्रीकन संब्रीन स्पार्ण ब्सक्राइब कोवरी हैं दूसरी है skiniri और आयनेस करें घुले के और बात की जडिया रडियों के बारे में जिसने प्रोटटाप बनाया है तो डिया रॉके यहाँ पर हम बात करते हैं तो धेहाँ पर जो डिरबाट Assim इस य०्री तट्रफिलीह हैं बहुत ही इंप्पॉर्टटन पेमेंट करने के लिए पूरा पैसा मिलता रहे इसके लिए जो पोटल जारी किया है उसका नाम है श्रमिक कल्यान पोटल जिसकी जानकारी पीएबी के ट्विट में मिलती है कि मिनिस्ट्री इंडिया ने इंश्रो कर दिया है 100% payment for the minimum wages to contract workers फ्रोई application श्रमिक कल्यान पोटल आपको बता दो कि एक ही दिन में 6 करोड से जादा जो रेस्ट्रीशन है वह यहां पर हो चुके हैं देकि इंडिया रेल्वे ने इसी महीने में बहुत सारे काम भी किये जैसे फर एक्जांपल उन्हें सारे के सारे इंक्वारी में ईकी कर दिया है इससे पहले दो इंक्वारेस नमर थे 182 अर भाण टाटीयट में अपने सारे इसारो में अनवरमे मैं 139 हां देख पहेंगे किस प्रकासिं इंडिया वीन में वैं पश्रमिक टंद्र को जारी और यह डीरr सब्सक्राइब क्रिस के द्वारा चलिए नेक्स कोशन आप यह है कि 11 मार्च 2021 को किंग भूमी बोल विश्व मर्दा दिवस 2020 का जो पुरुसकार है यह किसे दिया गया है तो यह दिया गया है भारत की बहुती मैधपुन संस्ता है जिसका नाम है ICAR Indian Council of Agriculture Research और यह पुरुसकार दिया गया है थाइलेंड की सरकार के द्वारा मेरे साथी इंपर्टन कोशन है एक्जामनेशन के पॉट और व्यू से तो ICAR इंडिया रिसीव किंग भूमी बोल वर्ल्ड सॉल डे टू 2020 अवार्ड अवार्स बादी FAO ठीक है चलो अगर बात की ज द्वारा जो विश्यू मिर्दा दिवस है यह मनाया जाता है पांच दिसंबर को 5 दिसंबर को फूड एंड अग्रिकल्चर ऑगनाईशन के द्वारा इससे स्टैबलिश किया गया था तो ICAR के द्वारा यह जो अवार्ड है भी जीता गिया है अगर बात की जाए किंग भू कौन सा दिवस मनाया जाता है बहुती सिंपल कोशन है मैं उम्मीद करूंगा आप सबके सब यहां पर इसकान समझे जरूर देंगे आपके उप्शन इस प्रकास से हैं कि यहां पर महिला सुरक्षा के खिलाब विश्यू दिवस विश्यू डाग दिवस वर्ल्ड डे अगें डाग करेंगे शेयर करेंगे और यहां पर प्यारे प्यारे कमिट्स ज़रू करेंगे हम कल मिलेंगे सेम अचायम पर सपर आपको नए नया फ्रेश ब्लेश के लिए ये कrafi यहां पर पढ़िए और अपनी जीवन में सफटा को प्राप केजिए